ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଦେବେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରତାପ ସିଂ ତୋମାର, ଯିଏକି ହକି ଇଣ୍ଡିଆର ଆସୋସିଏଟ ଭାଇସ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ସହିତ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ହକି ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ମୋମେଣ୍ଟ ଆସିଛି। ପାଖାପାଖି ଏକଚାଳିଶ ବର୍ଷ ପରେ ବ୍ରୋଞ୍ଜ ମେଡାଲ ଜିତିଛି ହକି ଇଣ୍ଡିଆ। ସାର୍, ସର୍ବପ୍ରଥମେ चैनल को स्वागत करता हूं। क्या बोलेंगे, हॉकी के दिन के लिए आज बड़ा दिन है।
बहुत बहुत धन्यवाद। जी।
इकचालीस साल के इकचालीस साल के बाद कि हम जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहे थे, फाइनल में जाने की कोशिश में थे, लेकिन कोई नहीं, अभी ब्रोंज आ गया। आप क्या बताएंगे इसमें?
सबसे पहले तो हॉकी की पूरी टीम को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि लगभग 40 साल बाद जो सूखा हमारे यहाँ था और लंबे टाइम से हम लोग ये कोशिश कर रहे थे कि कैसे भी हॉकी का स्तर आगे बढ़े, और हॉकी का स्तर आगे तभी बढ़ सकता था जब कोई टीम बड़ा मेडल लेकर आती है। तो निश्चित तौर पर हमारे देश में जो आने वाली पीढ़ी है, जो आने वाले बच्चे हैं, जो आगे खेलेंगे हॉकी टीम में या जो खेलना चाहते हैं, उनमें जो उत्साह वर्धन अगर कहीं इस तरीके से हो सकता है तो वो निश्चित तौर पर इसी तरीके से होता है कि हॉकी टीम कुछ बड़े टूर्नामेंट जीते। और हॉकी खेलने की बात हो या कोई और गेम खेलने की बात हो, जो ओलंपिक गेम्स होते हैं उनमें तभी माना जाता है कि आपका ओलंपिक में मेडल आ रहा है या नहीं आ रहा। निश्चित तौर पे हम गोल्ड की कल्पना कर रहे थे, लेकिन मैं मानता हूं कि कई बार भाग्य का मामला भी होता है। तो कांस्य पदक हमको मिला है और कांस्य पदक भी बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। पूरी हॉकी टीम को भी मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में जब आने वाले जो बच्चे हैं वो इस मेडल को देखेंगे तो उनको लगेगा कि कहीं ना कहीं हमें भी आगे बढ़ना है। तो ये मेडल निश्चित तौर पे आने वाली पीढ़ी को बहुत प्रेरणा देने का काम करेगा।
आगे महिला टीम में भी चांसेस है उनको ब्रॉन्ज जीतने के लिए, उनके लिए आप क्या शुभकामना देंगे?
हॉकी टीम ने जिस तरीके से परफॉर्मेंस की थी वो निश्चित तौर पर बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस थी। उन्होंने मतलब बड़ी ताकतवर टीम ऑस्ट्रेलिया को हराया और उसके बाद जो उम्मीद बेहतरीन तरीके से जगी थी और निश्चित तौर पर गोल्ड की उम्मीद तो पूरी नहीं हो पाई, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि कांस्य पदक उनको भी मिले और देश की बेटियां फिर से नाम को आगे बढ़ाएं हॉकी में।
अभी तक जो जो मेडल आया है उसमें लड़की ही आगे, तीन मेडल लड़की जीत चुके हैं अभी तक।
नहीं नहीं, निश्चित तौर पर ये देश के लिए बहुत सुखद बात है कि जहाँ हम जिस देश में रहते हैं वहाँ कभी सती प्रथा हुआ करती थी, महिलाओं को बहुत पीछे समझा जाता था। आज इस तरीके से महिलाएं आगे बढ़ रही हैं तो निश्चित तौर पर आने वाली जो पीढ़ी है महिलाओं की या हमारी बच्चियां जो आने वाली हैं उनके लिए अपने आप में एक प्रेरणा का काम करेंगी। और कहीं ना कहीं उन्होंने ये बता दिया कि बेटियां बेटों से कम नहीं होती हैं। हम उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं।
एक एक बात और है जो सोशल मीडिया में बहुत चल रहा है कि आ, क्रिकेट की तरह हॉकी की भी प्रमोशन चाहिए, हॉकी को भी आगे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट भी कुछ सोचे। आपकी मन में इसको लेकर क्या जो क्वेश्चन चल रहा है सोशल मीडिया में, खास करके ज़्यादातर युवा वर्ग ये क्वेश्चन पुट कर रहे हैं, उसका आंसर क्या रखेंगे?
नहीं नहीं नहीं, मुझे लगता है जो इस तरीके की बातें कर रहे हैं उनको शायद जानकारी नहीं है।
चाहे हॉकी इंडिया की बात करें, चाहे एफआईएच की बात करें, हम अपनी इंडियन गवर्नमेंट की बात करें, आज इन आज अगर इंडियन हॉकी कहीं पर है, उसमें दो लोगों का बहुत बड़ा योगदान है। वो योगदान मैं कहता हूँ, एक तो नरेंद्र बत्रा जी का, जो एफआईएच के आज चेयरमैन हैं, अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट एफआईएच हैं, इससे पहले वो हॉकी इंडिया के थे। लगातार 10 साल उनके नेतृत्व में हॉकी इंडिया ने काम किया और आज निस्वार्थ भाव से जब काम उन्होंने काम किया, सारी चीज़ों को छोड़कर अपना एक ही ध्येय बनाया कि कैसे भी हॉकी टीम ओलंपिक में मेडल लेकर आए, ये उनका सपना था। वो सपना पूरा हुआ। वो इसलिए पूरा हुआ क्योंकि नेतृत्वकर्ता बहुत अच्छा था और उन्होंने नहीं तो आपने देखा होगा कि जब भी सिलेक्शंस और ये सब होते हैं, उसमें ये चलता है कि ये मेरा भाई है, ये मेरा भतीजा है। जब तक सिलेक्शन फेयर नहीं होगा तब तक किसी भी गेम में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आ सकता।
मोदी जी भी बात किए हैं आज जीतने के बाद, ये कितना मनोबल बढ़ाता है खिलाड़ियों का?
मैं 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 बताता हूँ, उस पर भी आता हूँ। तो आपने कहा कि प्रमोशन नहीं मिल रहा है, ऐसा नहीं है। एक तो बत्रा जी के नेतृत्व में हॉकी बहुत अच्छा आगे बढ़ रही है। दूसरी बात अगर है, वो है इंडियन गवर्नमेंट का सपोर्ट। आपको शायद जानकारी हो, जो इन, जो हमारी हॉकी टीम है, जहाँ पर प्रैक्टिस करती है, जहाँ कैंप लगता है, वो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ही नेतृत्व में लगता है, उन्हीं के मार्गदर्शन में लगता है, उन्हीं की सुविधाओं के अनुसार लगता है, वही सब कुछ करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट सुविधाएं नहीं दे रही है, गवर्नमेंट भी सुविधाएं दे रही है।
लेकिन जिस तरह से क्रिकेट हाईलाइट होता है सर, उसी को भी
देखिए देखिए क्रिकेट, देखिए किसी भी गेम की किसी भी गेम से तुलना करना ठीक नहीं है। देखिए होता क्या है कि क्रिकेट एक अलग सब्जेक्ट है, हॉकी एक अलग सब्जेक्ट है। होता क्या है कि जैसे आप उड़ीसा जाएंगे, हर जगह का अपने अपने फॉलोअर रहते हैं। क्रिकेट के फॉलोअर निश्चित तौर पर नंबर वन गेम है क्योंकि लोग ज़्यादा उसको व्यूअरशिप देखते हैं हॉकी को। लेकिन आपको ये मानना होगा हॉकी नंबर टू गेम है इंडिया के अंदर। हॉकी इंडिया जिस तरीके से काम कर रही है, उनकी फेडरेशन जिस तरीके से काम करती है, नंबर टू गेम है। और रही बात, आप कभी उड़ीसा में जाइए और उड़ीसा में राइट, आप उड़ीसा में कभी जाएंगे, भुवनेश्वर में जब मैच होता है तो क्रिकेट में जैसा रोमांच रहता है, क्रिकेट में जिस तरह की गैदरिंग रहती है, वैसी गैदरिंग आपको वहाँ देखने को मिलेगी, वहाँ आपको मिलेगी।
राउरकेला हमारा हॉकी में भी टीम फुल प्लेयर शामिल है।
तो मेरे ख्याल से ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ मैं यही कहूँगा कि जिस तरीके से मेडल आया है, लोगों में और उत्साह बढ़ेगा, हॉकी टीम का उत्साह और और भी आगे बढ़ेगा कि वो उन्होंने कुछ किया है, तो मुझे लगता है जनता का प्यार उनको और ज़्यादा मिलेगा।
तो पीएम ने बात भी की है, लगभग सारे सीएम भी बात करें, ये कितना मनोबल बढ़ेगा?
नहीं, निश्चित तौर पर देखिए, जब भी हम कुछ बड़ा करते हैं और अगर उसको एप्रिसिएशन नहीं मिलेगा तो निश्चित तौर पर उसका मनोबल डाउन होता है। और ये बहुत सौभाग्य की बात है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री, आपने देखा हो जब ओलंपिक का दल जाने वाला था, उन्होंने भी लगभग आई थिंक 24 जो खिलाड़ी थे उनसे वर्चुअली बात की, उनका मनोबल बढ़ाया।
लाल किले में भी बुलाए हैं।
हाँ बिल्कुल, तो उन्होंने मतलब ये कोशिश की है कि कैसे भी मनोबल बढ़े और मनोबल बढ़ाने वाला है। और मैं ऐसा मानता हूं कि इस जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी बात कर रहे हैं या अन्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बात कर रहे हैं, वो निश्चित तौर पर उनके मनोबल को सातवें आसमान पर ले जाने का काम करेगा।
Thank you Tomar ସାହେବ। ଆପଣ ଶୁଣୁଥିଲେ, ତୋମାର ଜି ରଖୁଥିଲେ ତାଙ୍କର କଥା ଯେ କିଭଳି ଭାବେ ଟିମ୍ର ଯାତ୍ରା ଥିଲା ଏବଂ ହକି ଇଣ୍ଡିଆ କିଭଳି ଭାବେ ଆଗକୁ ଆହୁରି ସଫଳତା ପାଇବ ସେ ନେଇ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ପ୍ଲାନିଂ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଯେଭଳି ଭାବେ ଲାଲକିଲ୍ଲାକୁ ମଧ୍ୟ ଡାକିଛନ୍ତି, जो गणतंत्र दिवस रही से सामिल हेबे।
Thank you so much.
निश्चित भावे भारत आज एक बड़ सौभाग्यर दिन। आशा करवा जो महिला टीम रही से ब्रोंज पदक हासिल करतु। नूआदिल्ली कैमरा पर्सन नीरज Argus news.